पुफार और अभयार को वास्ता किताब से नहीं पढ़ेगा, बलके मुसल्मान से पढ़ेगा, इंसान तो इंसान से वास्ता पढ़ता है, किताब सी का वास्ता पढ़ना है, किताब तो आमली दीन नहीं है न, आमली दीन तो में और आपने, अगर पिछली किताबों में आपके आमद से पहले की किताबों में आपके जो तथकिरा किया है वो सारे यहुद नसारा के लिए अपस्जित था कियागे जोने अपकी आपको खुबूल ना किया तो इनका जूट खुलेगा सुन्ना दियान के बाद से इनका जूट खुलेगा हमने आपके आमद से पहले उन किताबों में जिनकी एक फ्लावत करते हैं जिनकी किताब हक मांते हैं उसने हमना आपके दिकर किया है औरुसकित दिकर नहीं बल्के आपका खलिया पिर इस किताबों मेंगे लिखा हु quería जिरि निसाना जिनित्वान नियुद के बड़े आजिम के, उन्हें अपनी किताबों में AAK ﷺ का हुलियाि मुपारत पढ़ा, तर आपकी तलाश मी नहीं नहीं, तर आपकी तलाश मी नहीं नहीं, आपकी तलाश में नहीं आपकर पहुंचे आपका होदियत सामने से देखा आपका चेहरा आपका होदियत देखकर समिद गये के हाँ ये वो हो सकते हैं पहुत में इत्मिनान मुझे नहीं है एकी शकल के लोग होते हैं बहास सहाबा आपका ये नुटिं की मशावथ हैं इससे हमें इसमिनाल नहीं है कि यह नभी हैं हम अपने इसमिनाल के लिए और इनको नभी यकीन करने के लिए हम इनके साथ जियाती करेंगे इन पर खुरूम करेंगे इससे जवाबी कारवाई से पता चले कि यह नभी है या नभी जवाली ताकाँ, हम तो हमेतने हित्ती बाद जानते हैं हम, कियो कर आताब धुर्म करेगा तो हम हित्का जवाब पत्थर से देंगे, ताके हम बताएं कि हमारे उन्दर भी ताकत हैं, ये कुछ नहीं है, ये कुछ नहीं है, मैं आज करता हूँ, कि अगर मुसल्मान इंतिकाम पर आया तो इसलाम पेश नहीं कर सकता, अगर मुसल्मान इंतिकाम पर आया तो इसलाम पेश नहीं कर सकता, और अगर मुसल्मान इंतिकाम पर आया तो इसलाम पेश नहीं कर सकता, और अगर मुसल्मान इंतिकाम पर आया, अगर मुसल्मान इंतिकाम पर आया तो फिर इंतिकाम कुफुर के लिए इसलाम के लावों को रास्ता नहीं होगा, मेरी बात बहुत तवस्चित है, कुफुर के लिए, इसलिए के नभी की आमली दावत, यह जुमला खोर से सुनना ज़रा, नभी की आमली दावत कुफुर के लिए ऐसी है, जैसा एक दौल पानी का गौह के जाए तो उसके लिए कोई रास्ता नहीं स्वाए बार निकलने का गौह के लिए कोई रास्ता नहीं है स्वाए बार निकलने का गौह के लिए कोई रास्ता नहीं है स्वाए बार निकलने का गौह के लिए कोई रास्ता नहीं है स्वाए बार निकलने का गौह के लिए कोई कि बलटके यहां आना यहां ए॓ खुदा ना करें अगर इसका उल्टा हो गया कि गेरों ने इ hazır्सान किया मुसल्मान पर और मुसल्मान ने आहसन ने किया खिरा पर तो मुसल्मान के इस्तिदाद का अधिशा है गेरों के इसदा मे आने की उमीद मेदा है साफ सी इबासiter है अगर एख्ली के आफ्छान के अगयरों ने इस्मान पसWhen दो मुसल्मान के इस्ला़क सा तंदेशा है लेकिन अगया आने करके उम्मेद नहीं है और अगर एख्ली तरफ दाता है मुसल्मान को तो मुसल्मान के तिर्टिदाद के कोई तिर्टिदाद के कोई उम्कान नहीं है और गेरों के हक की तरफ आने की उमीद हो सकती है मेरी बात का वज्ज़ चालती है आपको शुर बताना चाहता हूँ अजियत देना उसके हिस्टे में आया था एहसान करना मुसल्मान के से माहिए यह तक्दिम हो यह तो अजियत देंगे आपको आप एहसान करेंगे और जो एहसान अजियत के बदले में होगा वो इस्लाम के ताहरुफ कराएगा समझे नहीं क्या कह रहा है जो एहसान होगा अजियत के बदले में होगा वो इसलाम के तावरुत कराएगा, ये इसलाम, जो इहसान अधियत के बदे में होगा, वो इसलाम का तावरुत कराएगा, वो हिदायत के जरीया वो बनेगा, हिदायत के जरीया, ये बनेगा हिदायत के जरीया, ना दिया ना दौाय हिदायत के जरीया बनेगी, ना करामत हिद अगर मुसलमान है समझ सा है के करामतों से यहां यह नभी तो हो सकते हैं मगर इनके साथ जियाती करके देखना है कि यह नभी है या नभी है या नभी दो चीजों से नभी क्या आजमाईश होती थी एक तो नभी और बादशाह में फर्व मालूम करने के लिए इन पर माल पेश किया जाता है यह नभी पेश करके देख अगर यह माल कुबल करने तो यह बादशाह है नभी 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 और अगर यह माल रद करने के लिए नभी है बादशाह नभी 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 और नभी में क्या फराक के देखते हूं। अगर यह कुबूल करना है हधिया तो यह बाद्शाय नभी नहीं है। और अगर यह हधिया रद कर देखे तो फेर यह नभी है बाद्शाय नहीं है। इसलिए के अम्बिया दिल से मांदार, ख़ञानों से फखीर होते हैं, और माध्शा दिल से फखीर, ख़ञानों से मांदार होते हैं। आफेरा भी जाल की थी के नभी में बाश्रमी क्या पराती। जे इन इस्ताना आये और आपको देखा। देखर ये ख्याल आया के हाँ, देखने में तो वो मालूम हो रहे हैं। लेकिन इनके साथ तो ये एतनी ज्यात्ती की जाए। इससे इनकी एक छुपी हुई सिफ़त, सबर और परदाश। और ज्यात्ती के बजले में इस्तान ये है ये ने इसको देखना है। ये बेटे हुए थे, अचानक एक राके वाले आये। अगर कहा के फ़ला इराके में मुसल्मान इसलाम में नाये दाफिल होए थे, वाह कहत साली आ गई है। और माल की जरूरत है। आप जासिन में फूरत काबदे फरमाया। कि कुछ है इनको अखज करने के लिए काबदे लिए कुछ लिए। इनको माल की जरूरत है। लेहाद इनको माल पेश किया जाए बतोर एक कर्द के और कर्द का मुतालबा किया जाए वक्ते पेड़े। ये रहने, आपको सोना पैश किया ये सोना आप लेही लिजे। आपको जरूरत ही सूखती। और मुझे इतनी इतनी मुद्द के बाद परन तारीक में इसके बदले में इसनी खजूरे दे अपना प्रद के लिए। तारीख ते हो गई, कई तारीख है हमामाब को इसके बदले में खजूरे देंगे, आफ़ जो ना लिया खजूरे देने की तारीख ते हो गई, और वो सोना बेजा उन मुसल्मानों की मदद के लिए, इधर तारीख के आने से तीन दिन पहले, कर्दे के अजाईगी में तीन द पाकी दे, आफ तारीख से बखी में से, ये जेजूरे ने साना आए, और आफ तार के रिवान पकड़ा और आप तो धटका दिया, दिवार के साथ, और सुख नहीं में बात की, और यहां तक कह गए, कि तुम कुरेशी जाल में टॉल करते हो, और तुम उपकर कर्दा अदा नहीं करते हैं, अलग एभी तीन दिन बाती हैं, कर्द की अजाई की तारीख से होई है, उतमें तीन दिन बाती हैं, जि पर ये बुदर जाता हो, तो आफ तो यकीन दा कि आप मामले के साफ हैं, आप अदा कर देंगे, लेकिन जिवार्टी करने का मुँखा है, वो मुखा आप देंगे, आप देंगे, इन्हों ने आप से करवान पकड़ा आपको तक्का दिया, आपने खंद का मुखा किया, महबत करने वाले, हमायत करने वाले होते ही हैं, आप की तरस बुद्दा लेने के लिए, उमर रजी अल्लाह उन्हें तलवार ने का देंगे, खर्माए अ आप देंगे, इसा खबर करते हैं, यहां यही तालिम दे जा रहे हैं यही तालिम आप दे रहे हैं, अप्नी थात पे हैं अमली तालिम, कि अमर यह तुमने गया है, इसने क्या किया है। जहां अपने हमायथी को नावादा जाता है, वहां गुरूप बनते हैं, फसाल बढ़ता है और जहां अपने हमायथी को दबाया जाता है, वहां उम्मत बनती है और फसाल खतम होता है उम्मत बनाने के लिए, उम्मत बनाने के लिए एक उसूले से उम्मत बनाने के लिए एक उसूल है कि दुश्मन को नवादा जाए और दोस्त को दबाया जाए दुश्मन को दोस्त को दबाया जाए दुन्या में फसाद इसलिए है और आपसमें लड़ाई है फसाद और छगड़ इसलिए है कि उल्टा काम चल रहा है, हर जगा उल्टा काम चल रहा है दीनगा कोई भी शौबा हो, मैं आप से कहता हूँ कि जमाने में मुसल्मान उल्टा चल रहा है और इसका उल्टा बनिया है यह दुश्मन से तो मुखाबला करता है और दोस्तों का नवागता है इस साम को हुसुल यह है कि दुश्मन के साथ को इसान करना पड़ा पड़ेगा आपको और दोस्तों और दोस्त के साथ जो है सारी मुश्किलाद, सारी तकालीब सारी नागवारियां दोस्त के लिए और सारे इसानाथ वो दुश्मन के लिए जाबों करना पड़ेगा इसके वगएर आप अस्ताम बेशुन केदे चुनाजे आपने फर्माया अमरी तुम्ने क्या किया अमर तुम्ने काम गलत किया है इस सुवाल का मकसिद ही आई था अमर तुमने काम गलत किया मुझसे कहते मैं इस काह औदा करूं इससे कहते कि इस्लाम में अपने मुटालबे का अपनी चीज़ का अपने हाफ का मुटालबा करने का तरीका किया है इसको तानीम देते और मुझे इसका आदा करने की तरगीद देते इससे कहते कि इसका आदा करने की इससे कहते इनको इनका हक देना, जो इनका कर्दा हमार उपर ही. आलोattendकि भी तीन दीन को लिए भागी है. ब्मालेकि दीन के बास हामआँ है, अभी दे जाओ. इनको इनका हक दो. और जब इनका कर्दा अधा हो जुके तो इनको सतर किलो खजूरे और ज्यादा देना सतर किलो खजूरे को ज्यादा देना क्या बाते की उख एक सताने वाले के साथ मामले अप्तान कर रहा है उसुल ये बताया था उसुल ये बताया था कि अगर अजिनली है तो उसकर एहसान करना पर अगर अपने ख्याल का अपनी है तो उसके साथ मामला करना उसके साथ मामला करना मामला क्यों? इतने के मामलाथ के सही होने से तालुकात वाकी रहते हैं और असान कहने से आलुकात कायम होते हैं ये उसूल है मैं शुरी दी मिसाल अरुद करता हूँ हम किस रुखपर जा रहे हैं ने वसी बताने चालता हूँ हम लोग किस रुखपर जा रहे हैं ने बताने चालता हूँ आपकी दुकान एक पड़े की आज़ की दुकान है कप्ड़े की अगर एहसास आँखी को butterflies आज़ कि आगए आज मिसल्मान आज़ की दुकान पर और आगि को याद आगिए उसे देख आज़ कर के हाँ हमें याद आरा है हमाराण आज़ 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 चिल्ले लगाता दिल्कुल याद आगे। आप उस शक्राद देखते हैं आप के याद है। आप याद आप ओना संभी की बाते हम और आप चिले में से किहां हैंच हैंच हैं तर्दी याः किया हैं। याः कियोने चाहिए जिरीं की चाहिए बताईये क हैं। पड़ा चाहिए, कि हाँ आपके लिए तो जाये दे आपके लिए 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 आपको लेना और लो नहीं लेना तो मतलो लेकिन एक दामे को लेगा अपनों के साथ एक्सान और गैरों के साथ मामला ये इलाव सुनत है अपनों के साथ मामला ये इसलाव सुनत है इसलाम इस तरह पहला ही नहीं है इसलाम को वसूल ये है कि अपनों के साथ मामला ये इतनी बड़ी बात है सगे भाई की तरह मामला करो जाये तुम्हारा सगे भाई मामला ये इक मामला ये की लेकिन अगर गेर आ जाये तो उसको बताना के इसलाम क्या चाता है इसलाम का मकसदी ये है इसलाम आपको इसलाम से बढ़कर तासूब को काटने वाला कोई जरिया नहीं अगर इसलाम नहीं आया मुसल्मान तो तासूब बढ़ेगा उसलाम तासूब जय है वो जूरियां पेऴा करेगा और तासूब पसास बढ़ाएगा एफसान है तासूब को अधन के पादने की तो जहां एफसान नहीं होगा वह तासूब बढ़ेगा हीदे कहता हैं अमनों के साथ मामला करो तो यनि मामलंे के पाद दिए या आफेज्यक्त, मुसल्मान तुम्हा रबाई हैं. इस साथ माम लगों। और जो अजनभी है जो आपको अजनभी समझ रहा है, आप आपस की अजनभियत को एह थान के जरीये खतम करेंth अजनभियत को एखस्सान के जरीये खतम करेंừ. कि अपने अर्थ किया कि आप आप तरह सुनम का हुकम यह था अमर, इंको इनका हम देना, ओर जब हम दे चुको तो सच्छ किलो खजूर के ज़्यादा दे, ज़्यादा खजूर में नीको का आता है, अमर यह क्या कर रहे हो, नरत हम पुरा हो गया है, यह जाइद कुज़र है, कि मैं जाइद इत्रे दे रहा हूं, कि मैंने आपको तलवार से ड्राया था, और तलवार से खबल की धंकी दीती, अल्ला के रसूल का मुझे लिए हुकम है, कि इनको तुम सच्छ किलो खजूर में जयाना दे, मैंने जयादी की थी, आप पर, आपने जयादी कि अल्ला के र तुम्हें चाहिए कि इसको सतर किले खजूरे जयादत हो, ने जयादत हो, आप इसे लज़ा कीजिए, कि जयासी करने वाले के साथ इखता है, इल्ले मैं साथो बार करता हूँ, कि एखता है, कि एखता है, सबसे घटिया और अधना दर्जा, जिसको मैं और आपी जमाने में गजें सबसे बड़ा कमान समझते हैं, और इहसान का आज़ा समझते हैं, वो इहसान का सबसे घटिया रधना दर्जा है, वो ये है कि एखता है, ईखता है, कुरान का हुक्म है कि अगर कोई तुम रह्तान करे तु तुमी भी जाए कि उस पर तुम भी आहसान करो या वेटी जी उसको दो या उसे बेटर दो हाला कि मैं आप कहने जाता हूँ कि ये एहसान का सबसे एक खकी अदर जाए अगर कि मुख्सीन के एहसान का बदला नहीं देगा तो वह लाइन कहलाएगा कमीना कहलाएगा सलाम करना बेशेख सुनना देना जवाब देना वाजिवर citli जवाब देने वाजिवर Estat odor जवाब देने वाले के एहियत इतिदाकरने वाले दावत देना बड़ी सुनन देना, लेकिन किसी की दावत को रग कर देना, तमाम गुनाहों में सबसे बड़ा गुना है, दावत को रग कर देना, कोई आपको नमाद की दावत दें और आप रग कर दें, अब देना में मसूफ फरमाते हैं, जितने गुनाहें कबायर, उनमें सबसे बड़ा गुनाह ये है, कि आपको कोई शक्त खेर की तरफ मतवच्य करें, आप जवाब में ये कहते हैं, अपनी शिक्र करो, तो ये जवाब देने वाले को जवाब देना, ये तमाम गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह है, तो मैं कह रहा हूं धी के दावत की बाद, तो अगर आप पर कोई अश्तान करें, तो आप जवाब में उस पर अश्तान करें, ये अश्तान का सबसे अतना कर्थिया दर्जा है, दनिम्यान ड़्लज अश्तान करूए ये है, के दिश्वस में कभी आप को स्राव और रिष्वाशन नहीं किया, कभी आप उद्से बाद नहीं की, कभी आती तो इसीमें खुछ नहीं हुआ, कभी किसी गभ में आपको वंगिन आपको आपसे कभी मिला नहीं, आप जानते उसे हैं, प्रचानते नहीं, आप उसकर एहसान करें, आप उसकर एहसान का दरिम्याना दर्जा है, यह भी आला दर्जा नहीं है, आप उसको पैचानते नहीं उसकर एहसान का दरिम्याना दर्जा है, यह भी आला दर्जा नहीं है, आप उ झाल झाल